हमें हर वो चीज मिल जाए जो हम चाहते हैं चाहें वो महंगीकार हो बहुत बगा घर हो लगजरी लाइफ हो सोचकर ही कितना अच्छा लगता है ने हेलो दोस्तो मैं सोनू जैसे हम आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट बुक की समरी लेकर रहा हूँ ये एक लाइफ चेंजिंग बुक समरी है अगर आप इस वीडियो में बताएगी बातों को अपनी डेली लाइफ में एपलाई करते हैं तो गैरेंटिड आप वो सब कुछ पा सकते हैं जो भी कुछ आप अपनी लाइफ में हासिल करना चाहते हैं दोस्तो इस बुक का नाम है ग प्रभावी सिस्टम को बताया गया है इसमें बताये गए तरीकों का उप्योग करके दस लाक से अधिक लोगों ने एक्स्टर ओर्डिनरी लक्षे को प्रफ्त किया है खुद के लिए बनाए गए गोल्स को पाना सिखिए यह सिध्धान्त कहता है आप जिस चीज पर द्रग चाहिए बस आप मेहनत करके उसके नीचे फांडेशन बना लें दोस्तो ब्राइन ट्रेसी की एक कंपनी भी है जिसका नाम है ब्राइन ट्रेसी इंटरनेशनल कंपनी और जो की एक हजार से ज़्यादा कंपनियों को परसनली सला भी देती है दोस्तो एक फेमेस ओथर दिखा है अधिकतर लोग लाइफ में fail हो जाते हैं इसलिए नहीं क्योंकि उनके बास दिमाग नहीं होता ability नहीं होती या हिम्मत नहीं होती बलकि वो सब इसलिए fail होते हैं क्योंकि वे कभी वी चीजों को organize करके अपने लिए propair goal set ही नहीं करते दोस्तो आईए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि goals होते क्या है goals आपके जीवन के रास्तों के signboard है, signal है, landmark है वे दिसाय हैं आपके मस्तिक्स को मिलने वाले वह इसपश संकेस हैं जिनसे यह पता चलता है कि आप कहां जा रहे हैं कहां तक पहुँचेंगे और कब तक पहुँचेंगे, goals तै करते हैं कि आपकी जिन्दगी किस्मत के भरुसे नहीं है बलकि आपकी जिन्दगी goals के भरुसे है, goals में दोस्तों चार बातें important होती है सबसे पहला goals इसपश्च और लिखेवे होनी चाहिए, goals नापने योग्ये होनी चाहिए, goals सरलता और जल्दी से बताये जाने वाला होना चाहिए एग नमबर 4, goals हांसिल होने पर या हांसिल ने होने पर पता चल जाना चाहिए दोस्तो इसके बाद हम लोग बताते हैं कि लक्षे क्यों जरूरी है हमारे जीवन में गोल्स से आपके संभावनाओं के दरवाजे खुल जाते हैं दोस्तो गोल्स आपके जीवन को दिशा देते हैं गोल्स जीवन को गती देते हैं और इससे भी बगी चीज गोल्स आपके जीवन को एक अर्थ देते हैं अर्थ वही होता है जो आप निश्चित करते हैं यही अर्थ जीवन भर आपके साथ चलता रहता है आपकी जिन्दगी और आपका समय अनमौल है लेकिन यह दोनों उस समय बहुत जादा बरबाद होते है जब आपके पास रिटन गोल्स नहीं होते आपने अभी तक अपनी संभावनाओं के छोटे छोटे किनारों को ही हासिल क्या है पूरा समंदर अभी तो बाकी है यह यातरा तभी सुरू होती है जब आपके पास किलियर और रिटन गोल्स होते हैं दोस्तो आईए इस बुक मे हम लोग जानते हैं कि गोल्स कैसे बनाय जाते हैं नंबर वन है शुरुवात गोल्स की दिसा में शुरुवात करने का सबसे पहला कदम यही है खुद को इस एहसास से अच्छी तरह से भर लें आप क्या कर सकते हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है आपके लिए सब कुछ संबभ है आ जिन से आप कोई भी गोल हासिल कर सकते हैं एक बार उपर नीले आसमार की और देखें वहां कोई भी सीमा नहीं है बस वही नीला आसमान आपके मन के भीतर भी है नंबर टू अपनी जिंदगी का नियंतरन अपने हाथों में ले दोस्तो गोल्स की तरफ बढ़ने का दूसरा कदम है अपने जीवन की पूरे जिम्मेदारी ले आपका लाइफ आपका ही क्रियेशन है इसे आपने ही बनाया है जिन कामों को भी अभी आप अपने लिए किये हैं जिन कामों को आपने नहीं किये हैं आपने जो डिसीजन लिए हैं जो डिसीजन आपने नहीं लिए हैं सब आपका जीवन ठीक उसी तरह बनकर आपके सामने खड़ा है इसमें दूसरा कोई भी सामिल नहीं है बिना इस जिम्मेदारी को सुईकार के आप लक्षों की दिसामा बढ़ ही नहीं सकते इसके लिए आपको चार निगीक्टिव काम इमीडियेटली आज से ही छोगने होंगे जो दुसमन बनकर आपकी जिम्मेदारियों के बीच खड़े हैं नमबर वन दूसरों के अंदर दोस ढूंजना बंद करें नमबर टू दूसरों की सिकायत करना बंद करें नमबर थिरी दूसरों की राय से खुद को परिभासित ना करें और नमबर फोर है दूसरों के सामने खुद को सही साबुत करने की आपको कोई जरुवत नहीं है दोस्तों जैसे ही आप यह चार काम छोड़ते हैं आपका कंट्रोल आपके हाथों में आ जाता है आप responsible हो जाते हैं मैं दूसरों के दोस में दोस नहीं ढूनूंगा मैं दूसरों की सिकायत नहीं करता मैं एक जिम्मेदार आदमी हूँ आपका यह resolution यानि के संकल्प आपको खुशियों से भर देता है क्योंकि जिम्मेदारी खुशी और नेंदरन तीनों का यह गैरा संबंध होता है सारी सुरुवात बस यहीं से होती है नमबर थिरी है अपने जीवन मुल्यों को इसपष्ट करें गोल्स की तरफ बगने का तीसरा कदम है अपनी life value यानि के अपनी जीवन के मुल्यों को समझना आपके life value आपकी life और आपके personality का केंदर है आप क्या है आप किस तरह के इंजान है आपकी अंदरूनी बनावट कैसी है इसको पहचानना और उसका पता लगाएं आपके life value का असली एक्जाम दो तरीकों से होता है नमबर एक आप उस समय क्या करते हैं जब आप किसी दवापू इस्थिती में होते हैं जब लोग आपको देख रहे होते हैं और नमबर टू आप उस समय क्या करते हैं जब आप बिलकुल फिरी होते हैं और आपको कोई भी देख रहा नहीं होता यानि आपके इंदर क्या है आपके बाहर क्या है इनी दोनों बातों से आपके life value तै होते हैं आपकी पूरी personality पाँच रिंग वाले सरकल की तरह होती है इसके center में होता है आपका जीवन मूले यानि कि life value आपके विश्वास को प्रकट करता है आपके विश्वास आपकी expectation को आपकी अपेक्षाओं से आपका नजरिया दिखता है आपके नजरिये से आपका भारी काम आपका भारी व्यवार और आपका भारी संसार भी दिखता है दोस्तो negative live value आपके नकारात्म क वियवहर को प्रकट करते हैं वहीnd positive live value आपके सकारात्म वियवहर को प्रकट करते हैं अब आप समझ गए होंगे कि सफलता की सीडि़ दोष्ट सेड़ों पर टिकी हुए है इसका उपरी सिरा आपके गोल्स पर होता है और निचला सिरा आपके live value पर टिका होता है आप गलत जीवन मूल्यों के आधार पर सच्चे गोल कभी भी हासिल नहीं कर सकते दोस्तो नमबर चार पर आता है अपने काम के विशेशग्या बने गोल्स की दिशा में बगने का चोथा कदम है अपने काम में specialization हासिल करना अपने किसी भी काम में आपकी specialization तीन बातों से ना पी जाती है पहला आप क्या काम करते हैं दूसरा आप उस काम को किस तरह से करते हैं और तीसरा दूसरों के लिए आपका यह काम करना कितना मुश्किल होता है यहाँ पर तीसरी बात सबसे महत्व की होती है जो यह साबित करती है आप किसी भी काम को कितनी विशेशग्यता से करते हैं किसी भी काम में विशेशग्यता आपको तब ही हसिर हो सकती है जब आप उस काम को पसंद करते हैं मन चाहा काम ही आपको मन चाहा जीवन दे सकता है सफलता की सबसे बड़ी कुंजी यही है दोस्तो आपके लिए सबसे बड़ा लक्षे यही है आप उस काम का पता लगाएं जिससे आप सचमुच प्यार करते हो जिसे करते वक्त आपको खाने वे सोने की चिंता ना सताती हो जब आप उसे करते हो तो अपनी सुदबुद खो बैठते हो अगर पैसे ने भी मिलें तो भी उसे करने की इच्छा आपकी आत्मा से निकलती हो उस काम में सफल लोगों को जब आप देखते हो तब उन्हीं की तरह बनने की प्रबल इच्छा मन में जागती हो अगर ऐसे लक्षे ऐसे गोल्स किसी काम के परती आपके पास हो तो बस आप समझ लो यही आपके हिर्दे की गहरी इच्छा है इस उद्देश से के लिए ही आपको धर्तिबर भीजा गया है और इसी काम के चारों और अपने करियर अपनी जीवी का अपने सपनों की तस्वीर बनाईए क्योंकि यहीं पर आप सबसे बहतर परदसन कर सकते हैं वरना आप सिर्फ अपने समय उर्जा और अपनी शमताओं को बरबाद करते दूसरे कामों में ही फसे रहेंगे दोस्तों नमबर पांच पर है अपने सपनों की तस्वीर बनाएं याद रखें जहां सपने नहीं होते वहां लोग नश्ट हो जाते हैं अपने गोल्स की तरफ बगन्दे का पांचवा कदम है एक कागज में सबसे उपर लिखें कोई सीमा नहीं है यानि के कोई लिमिट नहीं सब कुछ संबव है अपने आपको पांस साल आगे भविस्यों की ओर ले जाएं अपने पांस साल के बाद के आईएल फीचर को कलपना करें वहां पर पहुंच जाएं आपको सब कुछ मिल जाएं सारी घटनाएं घट चुकी हैं अब आप वह सब कुछ बन चुके हैं जो चाते हैं अपनी कलपनाओं से उसे जीना शुरू करें उसके भीतर जाएं उस आगे लाइफ को भरपूर जीएं क्योंकि वह जीवन आपका ही है उसके बाद उल्टी यात्रा करें वापस अपने भविस्यों से अपने वर्तमान तक लोटें एक कागज में अपने पांस साल क भविस्यों की सो बाते लिखें कम से कम सो इस से कम नहीं यही सो बाते आपके सो लक्षे हैं आपका सबरूप अप कैसा है आप कैसे दिख रहे हैं आपकी सिहत कैसी है आपके आसपास क्या हो रहा है लोग आपके बारे में अब क्या बाते कर रहे हैं आपके परिवार में सब कुछ कैसा चल रहा है आपकी सेहत कैसी है आपका आर्थिक इस्थर कैसा है आपके बैंक में बैलेंस कितना है आप कितनी बचत कर रहे हैं और आप कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं आपकी नेट वर्थ कितनी है आपका घर अब कैसा है आपके पास कितनी कार हैं आपके सामाजिक संबंद कैसे हैं मैंने यहां सिर्फ कुछ लक्षों के बारे में ही बता है लेकिन आपको कम से कम सो गोल से लिकने हैं ध्यान रखें अपने दिमाग को दुनिया भर की नकारात्मा खबरों से ने भरें अपने दिमाग को भविश्य की सब कुछ वैसा होने लगेगा जो आपको आपके भविस्य की ओर ले जाएगा इसे करें बदलाव महसूस करें आखिर आपका जीवन आपका है तो जिम्मेदारी भी आपकी है इसके बाद अगला कदम यह है कि इस सो गोल्स वाली इस लिस्ट में से दस में गोल्स को अलग चाते हैं यानि कि short term goals जिने आप जल्द ही पाना चाते हैं अब इस दस goals की लिस्ट में से एक main goal निकाल ले जो आपके लिए सबसे ज़्यादा important है जिससे आपकी जिंदगी पर सबसे ज़्यादा असर परता है यही आपके जीवन का सबसे main goal है इसकी मदद से अब आपकी बाकी goals आसानी से हासिल कर सकते हैं इसे लिखकर अपने पास रखें फिर इसे सुबह दोपह रात हर वक्त सोचते रहें इसे हासिल करने क की सभी समभव कामों की list को तैयार करें और लगने वाले समय और summer appeal की कीमत को भी तैयार करें और फिर जुच जाएं दोस्तो goals हासिल कैसे की जाते हैं आये जानते हैं इस book में इस बूक में goals को हासिल कारने के सारे तरीकों के बारे में विस्तार से बताया गया है इन सभी तरीकों को पाँच स्टेप में तयार करके बताया गया है स्टेप बन डेली अपने गोल्स को लिखें वे उसकी मानसिक तस्वीर बनाए रोज अपने गोल्स को लिखने और अपने गोल्स की मानसिक तस्वीर देखने की आदत डाले आप अपने ब्रेन में जिस हांसिल करना चाहते हैं उसे हर रोज अलग-अलग भावनाओं और अंदाज में लिखें इसमें तीन बातों का विसेज गान दें पहला आप जो भी लिख रहे हैं वेब प्रिजेंट टेंस में ही लिखें जैसे मैं कमा रहा हूं मैं कार चला रहा हूं इस तरीक से दूसरा हम इ बहुत पैसा कमा रहा हूं तीसरा इन्हें हमेशा परसनल लखें इसमें आप खुद को जरूर सामिल करें जैसे मैं पांच कमरों वाले फ्लैट में रह रहा हूं जैसे जैसे आप इस स्कृप्ट को आगे बढ़ाएंगे आपकी इस स्कृप्ट से आपके मन में तस्वीरें बननी सुरू हो जाएंगी मानसिक तस्वीर देखना इनसान की सबसे बड़ी सक्ति है आपको इस मानसिक तस्वीर देखने की अंजान सक्ति को अपनी योगता में बदलना है आप हर रोज एक निश्चित समय और निश्चित इस्थान निकाल लें अपनी कलपना सक्ति से अवचेतन मन सारे समय की स्क्रिप्ट पर आप काम करता रहेगा आपके जीवन का निर्मार करता रहेगा अपने आदर सवरूप को इन तस्वीरों में जीना सुरू करें क्योंकि यही आपकी सच्चाई है यही आपका जीवन है यह आदत है और यह योगता है आपके जीवन क पूरी तरह से काया कल्प कर देगी Step 2 है अपने विश्वासों को पहचाने और इसपश्ट करें दोस्तो इस वक्त आप कहां है आपका माइंड जो सोचता है जिस पर विश्वास करता है उसे ही हासिल करता है बच्पन से लेकर आज जिन विश्वासों ने आपको average बना कर रखा है जिसकी वैसे आप वह सब नहीं कर पाए जो आप कर सकते थे वह सब हासिल नहीं कर पाए जो आप कर सकते थे उन्हें पहचाने जब आप यह जान चुके हैं आपकी कोई सीमा नहीं है आपकी कोई limit नहीं है तो अब आप यह भी समझ जाएं आप अपने लिए नए विश्वास बना सकते हैं अब अपने लिए यह विश्वास तयार करें मैं असीम शम्ताओं और असीम संभावना के साथ पैदा हुआ हूँ मैं एवरेज नहीं हूँ मैं एक महार व्यक्ती हूँ मुझे विश्वास है सफलता मेरे लिए निश्चित है आपने अपने आपको पांस साल बाद आई ये लाइफ इस्टाइल में जीते हुए देख लिया है अब आप प्रेजेंट में हैं आपकी आदते हैं आपका पहनावा आपकी कारे सहली सब वही होनी चाहिए जो आज से पांस साल बाद आपकी माइन में तस्वीरों में है यह भी पता लगाएं कि अतीयत के कौन से निर्णे आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं जिने आप छोगना चाहते हैं जितनी जल्दी आप इन्हें छोग देंगे उतनी जल्दी आप सुरुवात कर देंगे दोस्तो इस टेप थिरी है योजना बना कर काम करें योजना बनाकर काम करें और समय का सही मैनेजमेंट करें अपनी प्रोग्रेस को ना पें बिना तैयारी के काम करना असफल होने की तैयारी है असफल लोग अक्सर योजना बनाने में बिल्कुल समय नहीं देते वह यह सोचते हैं कि जितना समय योजना बनाने में लगता है उतना ही समय काम में लगाया जा सकता है जब उन्हें असफलता हाथ लगती है तब धेर सारा समय उस पर सोचने में बिदाते हैं वे इस बात का मैत बिलकुल नहीं समझते, सोचने का काम सुरू करने से पहले का होता है, बाद का नहीं, सोचने और योजना बनाने में लगा एक मिनट काम के दस मिनट बचा सकता है, इसे सीखा जा सकता है, इसमें पूरी तरह माहिर बना जा सकता है, सोचने का नियम यह है, ज से process में बदल दें, कारे प्रारम कर दें, यानि कि start कर दें, इस पर नजर बनाए रखें और समिक्षा करते रहें, जरूरत होने पर बदलाव करते रहें, time management एक आदत भी है और एक योग्यता भी है, इसे दोराव से सीखा जा सकता है, practice से expert बना जा सकता है, दरसल आप समय का management नहीं करते बलकि समय के साथ खुद का management करते हैं दोस्तों आप अपने हर रोज के जरूरी कामों की to-do list बनाएं इसका सबसे उपयुक समय रात को सोने से पहले होता है पिछली रात को सोने से पहले अपने अगले दिन की to do list बना ले to do list का मतलब होता है जो कार्रे आपको करने है क्योंकि जब आप अपनी to do list सोने से पहले बनाते हैं तब आपका subconscious mind रात भर आपकी to do list पर काम करता है सुबह जब आप उठते हैं तो आपके पास उन कामों को करने के लिए नए नए और बहतरीन विचार मिलते हैं अपनी progress का score board तयार करना और उनके अनुसार कारे करना एक habit भी है और एक योग्यता भी है इसे repetition से सिखा जा सकता है practice से expert बना जा सकता है हमारा mind इस परस्ट चीजों को देखना चाता है उन्हें ही वास्तविक्ता में बदलता है धुंदली तस्वीरों के साथ वह काम नहीं करता इसके लिए आप पांच step वाले process का इस्तमाल कर सकते हैं नमबर वन आप अपने किसी बगल गोल को छोटे छोटे पार्ट में बाच लें नमबर टू गोल के उस पार्ट को पूरा करने की समय सीमा को तयार करें नमबर फॉर गोल्स की मातरा समय सीमा के साथ पून करने की कोई संख्या निर्धारित कर दें और नमबर फाइव हर दिन का अपना गोल हासिल होने पर अपने आपको marks दें यानि के अंक दें दोस्ता नमबर फॉर श्टेप है सही लोगों से जबें और लचीले बनें जिन्दगी में कारोबार और संबंध ही सब कुछ होते हैं सकसेस हमेशा लोगों से ही आती है इससे आपका सलक्षन बहुत माइने रखता है सही समय पर सही व्यक्ति के साथ होना आपकी सकसेस का रास्ता खोल देता है इसका उल्टा भी उतना ही सच है हमेशा कोशिस करें आप जिन की तरह बनना चाहते हैं उनके आसपाद ज्यादा रहें उनके साथ जोगने का गोल बना लें सही सेलेक्षन आपके करियर को जितनी तेजी से आगे बगा सकता है साएद दूसरी चीज नहीं बगा सकती चेंज ही ऐसी चीज है जिसका होना हमेशा निश्चित होता है आज हमारे चारो और की सूचना तेजी से लगतार बदल रही है इससे लोगों का जीवन कारोबार बजार की इस्थिती भी तेजी से बदलती जा रही है दोस्तो चेंज से निबटने का इकलोता तरीका यही है चेंज के प्रती आप अधिक लचीले हो हम तभी तेजी से आगे बगश सकते हैं जब खुद को बदलने के लिए तयार हैं दोस्तो श्टेफ फाइब है अपने अती चेतन मन को सक्रिय करें आप अपने अती चेतन मन यानि के सूपर कॉंसेस माइंड को सक्रिय करने के अपनी रचनात्मक ताका ताला खोलें फिर अंध तक जुटे रहें हमारा माइंड तीन तस्वीरों पर काम करता है पहला चेतन मस्तिस्क यानि के Conscious Mind यह तर्क और विसलेशंग से काम करता है दूसरा है अब चेतन मैंज यानि के Sub Conscious Mind यह विचारों और भावनाओं के आधार पर काम करता है इसका मुख्य काम हमारे विचार और भावनाओं से हमारे अतीत के अनुभव के आधार पर फाइले तयार करना है इन फाइलों से ही हमारे जीवन की हर घटनाओं का निर्मान होता है और तीसरा है अती चेतन मस्तिस्क यानि के Super Conscious Mind दोस्तों इसे कई नामों से जाना जाता है इसे अनंध प्रग्या इस्वरी मस्तिक या इंटी इंट्यूशन कहा जाता है बड़े महान गोल्स को हासिल करने में इसका इस्तमाल किया जाता है किसी संकट के समय अचानक इस्वरी प्रेणा यहीं से मिलती है अपने Super Conscious Mind को सक्रिय करने के दो तरीके हैं जिनसे आप अपने लक्षे को हासिल कर सकते हैं फुल एफर्ट्स एंड फुल रिलक्सेशन टेक्निक पहला पूरा ध्यान दीजिए अपने गोल्स पर पूरा फोकस करें अपनी पूरी एनर्जी लगाईए पूरी सकती से काम करें पूरी तरह से अपने आपको जवाब दें अपने आपको जोग दें हो सकता है इस स्टेज पर आपको तुरंत कोई सफलता ना दिखाई दे दूसरा फिर पूरी तरह छोग दें खुद को रिलेक्स करने दे उस तरह से ध्यान हटा ले किसी दूसरे क्रियेटिव वर्क में अपने आपको लगा दे कोई अच्छा संगीत सुने किसी पार्क में घूमने जाए इसके बाद आप देखेंगे कि आपका अथी चेतनमन बहुत तेजी से काम करने लेगा आपके चारो तरफ ऐसे साधन ऐसा वादावरन ऐसी गटनाएं ऐसी नोलिज आपकी तरफ आकर सित होने लगेंगी जिससे तेजी से अपने आपको गोल्स की और बढ़ता होँ पाएंगे गोल्स को भी उतनी तेजी से अपनी और आता होँ देखेंगे इस टेकनिक का सारा सार यह है कि सबसे पहले स्टेज में जितनी ज़्यादा आप कोसिस करते हैं दूसरे स्टेज में जितना ज्यादा उतनी ज्यादा कोशिस नहीं करते आपका अतिचेतन मन आपके लिए उतनी ही तेजी से काम करने लगता है आपके जीवन में समाधान या उसकी रोशनी बिजली की कौंध की तरह पर कट होती है उसकी इस बगी चमक से आप समझ सकते हैं कि आपको रास्ता दिखाया जा रहा है जो आपके गोल्स की और ले जा सकता है दोस्तो कैसी लगी आपको एबुक समरी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और हमेशा मोटिवेटिड रहने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरू करें दोस्तो मैं डेली मोटिवेशनल वीडियो जरूर डालता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर तो प्लीस लाइक अंड सब्सक्राइब मैं चैनल और शेयर तो ओल यूर फ्रेंग्स थैंक यू दोस्तो